हेलो फ्रेंड्स, मेरे palmistry and astrology video channel पे आपका स्वागत है। तो आज हम एनालिसिस करेंगे सैंड का और चेक करेंगे इसमें क्या-क्या नई चीजें हमें सीखने के लिए मिलती हैं। तो एज यूजुअल शुरू करूंगा फिंगर्स के एनालिसिस से, उसके बाद चेक करेंगे फिंगर्स की सेटिंग को एंड माउंट्स को, और सबसे लास्ट में हम चेक करेंगे लाइंस को। इस तरह से पूरे हैंड का जो एनालिसिस हम कंप्लीट करेंगे। तो चलिए मैं शुरू करने जा रहा हूं, साथ साथ ड्रॉ करता जाऊंगा आपके लिए ताकि आपको समझने में कोई दिक्कत ना हो। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं इनकी जो हथेली है एक कंप्लीट स्क्वायर शेप बना रही है, कुछ इस तरह की इनकी हथेली की शेप जो यहाँ पर इंडिकेट करती है कि काफी हार्ड वर्किंग टाइप की नेचर रहेगी इनकी। लेकिन यहाँ पर फिंगर्स जो है थोड़ी शॉर्ट नजर आ रही हैं, बहुत ज्यादा लंबाई में नहीं है। आप कंपेयर कर सकते हैं इनकी मध्यमा उंगली को इनकी हथेली के साइज से, जो यहाँ पर थोड़ी शॉर्ट नजर आ रही है, जिसकी वजह से थोड़ी जल्दबाज पर्सनैलिटी रहेगी और यही जल्दबाज पर्सनैलिटी कई बार यहाँ पर प्रॉब्लम्स का कारण भी बनती है। कई बार जल्दबाजी में लिए गए डिसीजंस की वजह से भी व्यक्ति को नुकसान उठाना पड़ता है। और अगर हम लेंथ की बात करें तो आप देख सकते हैं यहाँ पर गुरु फिंगर की लेंथ यहाँ पर थोड़ी कम हो रही है। इनके सूर्य फिंगर के मुकाबले गुरु फिंगर का अच्छी लेंथ में होना व्यक्ति को लीडरशिप क्वालिटीज देता है, फैमिली की तरफ से सुख देता है। और अगर गुरु फिंगर थोड़ी शॉर्ट हो और लो सेट भी हो जाए, जैसे आप यहाँ पर देख सकते हैं, तो इस वजह से फैमिली से दूर रहने के चांसेस बनते हैं, घर से दूर कहीं जाकर बसने के चांसेस बन जाते हैं और हैप्पीनेस जो है, जो हमें खुशियां मिलती हैं फैमिली की तरफ से, उनमें कमी आती है, लीडरशिप क्वालिटीज में कमी रहती है और नॉलेज गेन करने में भी हर्डल्स आती हैं। तो ये सब दिक्कतों का सामना इन्हें लाइफ में करना पड़ सकता है, क्योंकि यहाँ पर गुरु फिंगर थोड़ी सी वीक होती हुई नजर आ रही है। उसके बाद सूर्य फिंगर को अगर आप देखें तो अच्छी लेंथ में जो शनि फिंगर के इक्वल पहुंचती हुई और गुरु फिंगर से भी ज्यादा लंबाई में है, यहाँ पर इंडिकेट करती है एडवेंचरस टाइप की पर्सनैलिटी को। और यह फिंगर अच्छी लेंथ में होना इंडिकेट करता है कि ऐसे व्यक्ति रिस्क टेकर हो सकते हैं और लाइफ में डिसीजंस लेते वक्त भी रिस्क ले सकते हैं। और ऐसे व्यक्ति कई बार इन्वेस्टमेंट्स करते वक्त भी रिस्क ले लेते हैं और share market, forex market, crypto currencies ऐसी चीजों में जहां पर पैसा डूबने का खतरा भी हो, वहां पर भी अपनी इनकम जो है, अपनी जो मनी है उसको इन्वेस्ट कर लेते हैं। तो इस तरह के चांसेस भी रहेंगे इनकी लाइफ में। क्रिएटिविटी अच्छी रहेगी लेकिन रिस्क लेने की इनकी हैबिट रह सकती है। और मरकरी फिंगर ओवरऑल यहाँ पर थोड़ी शॉर्ट है, लेकिन यहाँ पर इनके सूर्य फिंगर के फर्स्ट फैलेंज तक पहुंच रही है, थोड़ी सी लो सेट हो रही है, जिसकी वजह से शाई नेचर रहेगी, लेकिन कम्युनिकेशन स्किल्स अच्छे रहने वाले हैं, क्योंकि इस फिंगर की जो लंबाई है वो यहाँ पर सूर्य फिंगर के फर्स्ट फैलेंज तक पहुंच रही है। बेशक ओवरऑल यह फिंगर थोड़ी शॉर्ट नजर आ रही है, लेकिन कम्युनिकेशन स्किल्स के मामले में यह इन्हें अच्छे रिजल्ट्स दे सकती है।
सभी फिंगर्स के ऊपर खड़ी रेखाएँ मौजूद हैं। आप देख सकते हैं इस तरह की रेखाएँ जो इन्हें बहुत ही अच्छी सोबर पर्सनैलिटी देने वाली हैं, लगभग सभी फैलेंजेस के ऊपर मौजूद हैं। यह रेखाएँ व्यक्ति को मिलनसार बनाती हैं, एक सोबर टाइप की नेचर रहती है, फ्रेंडली नेचर रहती है, तो कुछ इस तरह की नेचर रहने के चांसेस भी यहाँ पर नजर आ रहे हैं। शनि फिंगर का बिल्कुल स्ट्रेट होना इन्हें हार्ड वर्किंग बनाएगा, लाइफ में काफी मेहनत ये करेंगे और उसी मेहनत के बलबूते पर ही लाइफ में आगे बढ़ पाएँगे। तो चलिए आगे बढ़ते हैं और चेक करते हैं यहाँ पर इनके सभी माउंट्स को। तो अगर मैं एक लाइन ड्रॉ करता हूं तो कुछ इस तरह की लाइन बनकर सामने आ रही है, जिसमें आप देख सकते हैं मरकरी माउंट थोड़ा सा लो सेट हो रहा है और गुरु माउंट भी थोड़ा सा यहाँ पर लो सेट हो रहा है, जबकि सूर्या और शनि माउंट यहाँ पर काफी अच्छी स्पेस लेते हुए नजर आ रहे हैं। मरकरी माउंट का लो सेट होना कहीं ना कहीं बिजनेस एक्यूमेन को भी इफेक्ट करता है। बिजनेस करने की, डिसीजन लेने की क्षमता, कैलकुलेशंस की क्षमता जो है थोड़ी सी वीक हो जाती है। और यहाँ पर एक मरकरी लाइन मौजूद है जो बहुत ज़्यादा स्ट्रांग नहीं है, मरकरी लाइन बहुत ही वीक है, जिस वजह से यहाँ पर बिजनेस एक्यूमेन की कमी साफ तौर पर नजर आ रही है। बहुत स्ट्रांग मरकरी रेखा यहाँ पर मुझे नजर नहीं आ रही, कुछ हल्की छोटी सी ही मरकरी लाइन, बारीक मरकरी लाइन ही यहाँ पर दिखाई दे रही है। और थोड़ी शाई नेचर रहेगी, बहुत जल्दी ओपन अप नहीं होने वाले ये लोगों के साथ, इस तरह का स्वभाव इनका रह सकता है। सूर्य की बात की जाए तो बहुत ज्यादा स्ट्रॉन्ग सूर्य माउंट भी मुझे यहाँ पर नजर नहीं आ रहा। सूर्य रेखा यहाँ पर मौजूद नहीं है, बहुत ही बारीक और हल्की सूर्य रेखा जो इन्हें एक अच्छा सोशल सर्कल तो दे सकती है, लेकिन बहुत ज्यादा नेम एंड फेम की यहाँ पर एक्सपेक्टेशन हम सूर्य रेखा से नहीं लगा सकते। सूर्य माउंट को आप देख सकते हैं थोड़ा सा दबता हुआ है, जिस वजह से लाइफ में यहाँ पर यश की कमी रहती है और, और बहुत ज्यादा नेम एंड फेम नहीं हो पाता। आगे देख सकते हैं आप इनके शनि माउंट को। शनि रेखा यहाँ पर काफी अच्छी लंबाई में है, शनि माउंट हाई सेट है और फ्लैट है। स्पिरिचुअलिटी अच्छी रहेगी, सोशल वर्क करने की इनकी कैपेसिटी अच्छी रहेगी, हार्ड वर्किंग टाइप की नेचर रहेगी। और आप यहाँ पर देख सकते हैं शनि रेखा चंद्र एरिया से निकलती हुई जो विदेश से इनकम के चांसेस को बढ़ाती है। कुछ इस तरह की रेखा होने से व्यक्ति विदेश यात्राएं करते हैं, फॉरेन ट्रैवलिंग रहती है, फॉरेन से इनकम होती है और साथ-साथ अगर यह रेखा कंप्लीट हो इस तरह से तो बहुत अच्छे रिजल्ट देती है। लेकिन यहाँ पर आप देख सकते हैं बीच में गैप पड़ रहा है। यह जो एरिया है, यह गैप का एरिया थर्टीज की एज में इन्हें थोड़ी दिक्कतें दे सकता है। खास तौर पर 36 से लेकर 40 की एज तक इनकी स्ट्रगल जो है बढ़ सकती है। लाइफ में मेहनत इन्हें ज्यादा करनी पड़ेगी। शनि रेखा का कमजोर होना यहाँ पर मिडल एज में थर्टी थर्टी प्लस की एज में इन्हें थोड़ी दिक्कतें देगा, जिस वजह से थोड़ी सी स्ट्रगल ज़्यादा रहेगी और फाइनेंशियल प्रॉब्लम्स का भी सामना करना पड़ेगा। लेकिन 40 की एज के बाद अगर आप देखें तो आपको नजर आएगा यहाँ से ये रेखा स्ट्रांग होकर ऊपर तक चल रही है और यह जो एज बनती है अराउंड 40 के आसपास की बनती है। तो 40 की एज के बाद इनकी प्रॉब्लम्स जो है वो दूर होने लगेंगी और लाइफ में काफ़ी अच्छी पोजीशन यह पा लेंगे। आगे देखते हैं शनि के बाद इनके गुरु माउंट को, तो यहाँ पर मुझे गुरु माउंट थोड़ा सा लो सेट होता हुआ नजर आ रहा है। बहुत स्ट्रॉन्ग प्रोग्रेस लाइंस यहाँ पर गुरु माउंट के ऊपर नहीं है, लेकिन लाइफ लाइन से निकल कर जाने वाली प्रोग्रेस लाइंस यहाँ पर मौजूद हैं। आपको ड्रॉ करके दिखाना चाहूंगा। कुछ इस तरह की लाइफ लाइन से ऊपर की तरफ चलने वाली रेखाएं यहाँ पर मौजूद हैं। बेशक गुरु माउंट तक ये बहुत स्ट्रांगली नहीं जा रही, लेकिन लाइफ में प्रोग्रेस अच्छी रहेगी। बेशक थोड़े हर्डल्स हैं यहाँ पर थर्टीज की एज में थोड़े से हर्डल्स नजर आ रहे हैं, लेकिन इन हर्डल्स को यह पार कर लेंगे और लाइफ में काफी अच्छी प्रोग्रेस को भी अचीव कर पाएंगे। आगे देखते हैं इनकी मेजर लाइंस को माउंट्स के बाद, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं हार्ट की लाइन आगे चलकर काफी अच्छा विष्णु चिन्ह बना रही है। आपको दिखाना चाहूंगा यहाँ पर इस तरह का विष्णु चिन्ह जब भी किसी के हाथ में बनता है तो ऐसे व्यक्ति बहुत लकी होते हैं। खास तौर पर जो प्रोग्रेस है इनकी लाइफ में काफी अच्छी होती है। लेकिन जिनके भी हाथ पर यह चिन्ह बनता है उन्हें मैं हमेशा यही राय देता हूं कि कभी भी किसी गलत वे से, गलत तरीके से पैसा कमाने की कोशिश ना करें, क्योंकि अगर ऐसा करते हैं तो लाइफ में बेनिफिट होने की बजाय नुकसान होने लगेंगे और जो इस चिन्ह की ऑस्पिशियसनेस है वो जाती रहेगी और लाइफ में प्रोग्रेस रुक जाएगी। तो इन्हें सही रास्ते पर चलते हुए और जिसको हम कह सकते हैं फेयर मीन्स का यूज करते हुए ही पैसा कमाना चाहिए, ताकि यह चिन्ह इन्हें और भी अच्छे रिजल्ट्स दे। विष्णु चिन्ह के साथ साथ यहाँ यव का चिन्ह बनता हुआ अंगूठे के ऊपर आप देख सकते हैं, यह बहुत लकी चिन्ह माना जाता है। जिनके भी अंगूठे के ऊपर यहाँ पर बुद्धाजाई का चिन्ह बने, ऐसा चिन्ह, ऐसे शुभ चिन्ह जिनके हाथ में होते हैं, ऐसे व्यक्ति लाइफ में थोड़ी देर के लिए परेशान रह सकते हैं, लेकिन ओवरऑल प्रोग्रेस इनकी लाइफ में अच्छी रहती है। और यव का चिन्ह व्यक्ति को स्पिरिचुअल माइंडेड बनाता है। जिनके भी हाथ पे ऐसा चिन्ह होता है इनकी सिक्स सेंस अच्छी रहती है और धन की कमी लाइफ में नहीं रहती। ओवरऑल थोड़ी बहुत दिक्कतें लाइफ में होंगी, लेकिन धन जो है इनके पास अच्छा हो जाता है। आगे आप देख सकते हैं हार्ट की लाइन के बाद इनकी माइंड की लाइन को चेक करते हैं। हार्ट की लाइन में कोई भी मेजर प्रॉब्लम नहीं है। हार्ट की लाइन यहाँ पर काफी अच्छी नजर आ रही है, बिल्कुल स्ट्रेट है हार्ट की लाइन। अगर देखा जाए तो सेल्फ सेंटर टाइप की पर्सनैलिटी रहेगी, रियलिस्टिक और प्रैक्टिकल टाइप की पर्सनैलिटी इनकी इस हार्ट की लाइन की वजह से रहने के चांसेस हैं। आगे देख सकते हैं आप इनकी लाइन ऑफ माइंड को, तो यहाँ पर माइंड की लाइन भी बिल्कुल स्ट्रेट है और अंत में जाकर थोड़ा सा डिप ले रही है, जिसकी वजह से ओल्ड एज में चलकर इनकी इमेजिनेशंस बढ़ सकती हैं। आप देख सकते हैं कुछ इस तरह से नीचे की तरफ झुक रही है थोड़ी सी रेखा, अदरवाइज यह रेखा बिल्कुल स्ट्रेट है। प्रैक्टिकल टाइप की पर्सनैलिटी रहेगी और साथ साथ ऐसी सीधी रेखा वाले जो व्यक्ति होते हैं उनका माइंड काफी शार्प होता है और अपने इसी शार्प माइंड की वजह से लाइफ में काफी अच्छा पैसा भी ऐसे व्यक्ति कमा लेते हैं। लेकिन अगर देखा जाए तो इनकम अच्छी रहेगी, परंतु यहाँ पर जो पैसा है उसको रुकने के लिए मनी ट्रायंगल का होना जरूरी है, जो यहाँ पर बनता है। जैसे यह एक रेखा है बिल्कुल सीधी चलने वाली, जिसको हम फेट लाइन कहते हैं। यह जो इस तरफ को चलती है रेखा, यह रेखा कहलाती है माइंड लाइन। इसके साथ साथ यहाँ पर एक मरकरी लाइन होनी चाहिए जो मनी ट्रायंगल बनाए, लेकिन यहाँ पर मुझे स्ट्रॉन्ग मरकरी लाइन नजर नहीं आ रही। बहुत ही हल्की रेखाएं हैं जो कुछ इस तरह की शेप में नजर आ रही हैं, जो कंप्लीट मनी ट्रायंगल नहीं बना पा रही, इसकी वजह से इनके खर्चे अधिक रहेंगे। क्योंकि आप यहाँ पर शुक्र एरिया को भी देख सकते हैं, शुक्र एरिया बहुत उभरा हुआ है। जिनका शुक्र एरिया स्ट्रांग होता है ऐसे व्यक्ति बहुत खर्चीले स्वभाव के होते हैं, ब्रांड कॉन्शियस होते हैं, लग्जरी चीजें इन्हें पसंद रहती हैं और शान शौकत वाली चीजों की तरफ अट्रैक्ट रहते हैं, जिस वजह से लाइफ में इनकम बेशक अच्छी रहे लेकिन धन का रुक पाना थोड़ा सा व्यक्ति के लिए मुश्किल हो जाता है। तो यहाँ तक हमने देखा इनकी माइंड लाइन को, तो आगे देखते हैं इनकी लाइफ लाइन को। तो आप देख सकते हैं यहाँ पर जो लाइफ लाइन है बाहर की तरफ चलती हुई, जो यहाँ पर इंडिकेट करती है कि घर से दूर जाकर बसने के चांसेस रहेंगे और काफी लंबा स्टे रह सकता है विदेश में। आप देख सकते हैं इस तरह की रेखा और आगे चलकर थोड़ा सा मुड़ती हुई भी, जो इंडिकेट करती है कि लाइफ में ओल्ड एज में चलकर यह अपने कंट्री वापस भी आ सकते हैं। और ओवरऑल अगर एज को देखा जाए तो 75 प्लस की इनकी एज रहने वाली है। लाइफ लाइन का बाहर की तरफ चलना इंडिकेट करता है कि विदेश यात्राएं काफी रहेंगी, विदेश में सेटल होने के चांसेस रहेंगे। साथ साथ यहाँ पर इस तरह की रेखाएं ऊपर की तरफ चलना चंद्र एरिया के ऊपर व्यक्ति को फॉरेन ट्रैवल्स जरूर करवाता है लाइफ में। आप देख सकते हैं यहाँ पर इनका शुक्र एरिया स्ट्रांग है, जिस वजह से यहाँ पर लाइफ में हर तरह की सुख सुविधाएं इनको मिलती रहेंगी। इवन चंद्र एरिया यहाँ पर एवरेज है, चंद्र एरिया में मुझे कोई भी नेगेटिव चिन्ह नजर नहीं आ रहा, थोड़ा सा चंद्र एरिया दबता हुआ, लेकिन माइंड इनका काफी स्टेबल रहने वाला है। माइंड लाइन बिल्कुल सीधी है, थोड़ा जिद्दी स्वभाव रह सकता है क्योंकि यहाँ पर इनकी माइंड लाइन और लाइफ लाइन के बीच में भी मुझे थोड़ा गैप नजर आ रहा है, जो व्यक्ति को रिस्पॉन्सिबल तो बनाता है, साथ साथ थोड़ा जिद्दी नेचर भी देता है। तो यह कुछ एनालिसिस थे इनके हैंड के बारे में, और मेरी कोशिश यही रहती है कि सभी सवालों के जवाब एक ही वीडियो के थ्रू दे पाऊं, लेकिन फिर भी कोई ना कोई चिन्ह या सवाल रह जाता है तो इनसे रिक्वेस्ट है कि अगर इनका कोई क्वेश्चन पेंडिंग है तो मुझे WhatsApp पे मैसेज करें। मेरा वीडियो वॉच करने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।